Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे बिहार की वर्तमान जो शिक्षक भर्ती चल रही है, इसमें अभी फ़िलहाल क्या प्रक्रिया हो रही है, ओएमआर आपका कब तक आएगा, रिजल्ट में क्या डिले हो जाएगा और नई शिक्षक भर्ती कब तक आपकी आने जा रही है, डिस्कस करेंगे, लास्ट तक बने रहें। तो आपको पता है दोस्तों कि दूसरे चरण के शिक्षक भर्ती की तैयारी बिल्कुल तेज़ है। सत्तर हज़ार पदों पर भर्ती होगी, सिक्स टू एट के इसमें पद होंगे। सिक्स टू एट के लगभग बत्तीस हज़ार पद और बाकी साढ़े अठारह अठारह हज़ार के आसपास माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के पद। इसी के साथ साथ वर्तमान भर्ती में जो भी माध्यमिक उच्च माध्यमिक के पद रिक्त रह जाएंगे उसे अगली भर्ती में जोड़ दिया जाएगा। तो ये तैयारी है, सिक्स टू ट्वेल्थ की भर्ती आने जा रही है। अभी फ़िलहाल प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कोई भी जानकारी नहीं है कि ये आएगा या नहीं आएगा। ये देख सकते हैं आप, इसके बारे में जानकारी दी गई है कि ये पद हैं जिस पर विज्ञापन आएगा। अक्टूबर में विज्ञापन निकालने की तैयारी है और दिसंबर तक परीक्षा हो जाए, यही कोशिश है बिहार सरकार की और इसी के लिए बिहार सरकार ने बीपीएससी को निर्देशित भी किया है। लेकिन इसी बीच वर्तमान भर्ती को भी तो पूरा करना है, कम से कम इसका रिजल्ट निकालकर डीवी होना शुरू हो जाए तब नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो। चूँकि पहले जो वर्तमान भर्ती चल रही है एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर, यह भर्ती बताया गया था कि जल्द पूरी होगी, सितंबर में ही सभी पदों का रिजल्ट जारी हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। माध्यमिक उच्च माध्यमिक की डीवी तो हो गई, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती अभी फंसी हुई है। और अपडेट ये है कि बहुत ही जल्द प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ओएमआर शीट जारी होगा। तो अभी ओएमआर शीट जारी होना है, फाइनल आंसर की आनी है, उसके बाद रिजल्ट आएगा। रिजल्ट को लेकर अभी तक तैयारी ये है कि 15 अक्टूबर तक रिजल्ट जारी हो जाए। पहले उच्च माध्यमिक का रिजल्ट आएगा, फिर माध्यमिक का, फिर प्राइमरी का। तो थोड़ा सा डिले प्राइमरी के रिजल्ट में हो सकता है। डॉक्यूमेंट री अपलोड का मौका फिर से बीपीएससी ने दिया है। पहले 25 सितंबर लास्ट डेट था, इसे बढ़ाकर 29 सितंबर कर दिया गया है। तो 29 सितंबर तक तो यही काम होगा। इसके बाद दोस्तों चांसेस पूरे पूरे हैं कि जो सीटेट अपीयरिंग वाले छात्र हैं उनको एक बार और मौका मिलेगा कि वो अपडेट कर सकें कि वो पास हुए या नहीं, क्योंकि काफ़ी छात्र सीटेट में फेल हो गए हैं। आपको पता ही है रिजल्ट काफ़ी ख़राब बना है। पूरे देश की बात करें तो चौबीस परसेंट, बिहार की बात करें तो साढ़े सात परसेंट के आसपास। यदि बिना सीटेट अपीयरिंग छात्रों की इन्फॉर्मेशन लिए रिजल्ट जारी होता है तो जो सीटेट में फेल हैं लेकिन बीपीएससी में पास हैं उनका भी रिजल्ट जारी हो जाएगा। फिर वो जाएंगे नहीं डीवी कराने, सीटें खाली रहेंगी, फिर बाद में काउंसलिंग वगैरह करानी पड़ेगी। तो बीपीएससी ये कर सकता है कि जो भी सीटेट अपीयरिंग छात्र हैं उनके लिए विंडो खोल दे, दो तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए, वो अपडेट कर सकें। और जो अपडेट करेगा कि वो सीटेट पास हुए हैं और वो अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे जो सीबीएसई सीटेट की वेबसाइट पर अवेलेबल है, अपना रिजल्ट का स्क्रीनशॉट, तभी उनका रिजल्ट आएगा। जो छोड़ देगा बीपीएससी मानेगी कि आप सीटेट फेल हो गए हैं। तो ये भी हो सकता है अक्टूबर फर्स्ट वीक में, ताकि जो सीटेट पास हैं उन्हीं का रिजल्ट बीपीएससी जारी करे, ताकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में समस्या ना हो। तो यदि ये चीज़ होता है तो मान के चलिए पूरा अक्टूबर का फर्स्ट वीक इसमें निकल जाएगा।
उसके बाद रिजल्ट की प्रक्रिया शुरू होगी, उच्च माध्यमिक, माध्यमिक, फिर प्राइमरी का। सब कुछ ठीक रहा तो 15 अक्टूबर या इसके आसपास रिजल्ट आपका निकल सकता है, 20 अक्टूबर के आसपास तो निकल जाना चाहिए। लेकिन इसी बीच बीएड के कुछ छात्र चले गए हैं सुप्रीम कोर्ट और वो ये मांग कर रहे हैं कि बीएड के छात्रों का भी रिजल्ट जारी किया जाए। हालांकि अभी तक बिहार सरकार या बीपीएससी ने ऑफिशियली ये नहीं कहा है कि हम बीएड का रिजल्ट नहीं देंगे प्राथमिक में, लेकिन सबको लग गया है कि बीएड का रिजल्ट रुकने वाला है। एनसीटी ने भी कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला माना जाए। अभी हाल ही में बीपीएससी और शिक्षा विभाग की मीटिंग हुई थी, उसके बाद खबर आई थी कि बीएड का रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन बीपीएससी ने अपनी तरफ से अभी कोई ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया है। तो ऐसे में बीएड के छात्र एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। बहुत लोग ये कह रहे हैं कि भर्ती अब फंस जाएगी, रिजल्ट रुक जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामला चला गया है और जब तक वहाँ से क्लियर नहीं होगा रिजल्ट नहीं आएगा। दोस्तों, आप मान कर चलें सुप्रीम कोर्ट में ये ज़्यादा समय तक मामला रुकेगा नहीं। जो भी मामले बीएड वर्सेस डीएलएड संबंधित सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल एक दो सुनवाई में या बिना सुनवाई ही मामले को निपटा दे रहा है। तो इसको लेकर आप परेशान मत होइए। और यदि कोई मामला पटना हाईकोर्ट में जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को ही माना जाएगा। बस यहाँ पर बिहार सरकार को अंतिम फैसला लेना है कि उन्हें क्या करना है। इस पर लगातार विचार विमर्श भी हो रहा है। बहुत ही जल्द चीज़ें स्पष्ट होंगी। मुझे नहीं लगता है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के केस की वजह से रिजल्ट में कुछ डिले होगा। ज़्यादा से ज़्यादा डिले हुआ तो एक आध सप्ताह का हो सकता है, क्योंकि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में फिर बिहार सरकार को अपना पक्ष रखना पड़े, लेकिन इससे ज़्यादा डिले नहीं होगा। किसी भी हालत में अक्टूबर लास्ट तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। और सब कुछ ठीक रहा, 15 अक्टूबर तक रिजल्ट आया तो अक्टूबर एंड तक आपका डीवी भी हो जाएगा, नवंबर में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी और फिर नई भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। कोशिश यही होनी चाहिए कि वर्तमान भर्ती का रिजल्ट जारी हो जाए, ताकि जब नई भर्ती का आवेदन शुरू हो तो छात्र ये बिल्कुल क्लियर हो सकें कि उन्हें फिर से आवेदन करना है या नहीं करना है। तो यही कुछ जानकारी थी। आप लोगों को काफ़ी डाउट आ रहे थे इस संबंध में, रिजल्ट को लेकर, नई भर्ती को लेकर, तो मैंने यहाँ पर पूरी कोशिश की है आपके सभी डाउट को क्लियर करने की। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.